A very good morning to all of you. बढ़ते हैं हमारे अगले रिवीजन वाले टॉपिक की तरफ, जो कि अगेन आपको दिख रहा होगा बोर्ड पे कि बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट वाला टॉपिक है। हालांकि ये वाले टॉपिक के हम टॉपिक पे हम बहुत ज्यादा टाइम नहीं लगाएंगे, थोड़ा जल्दी करने की कोशिश करेंगे क्योंकि और भी काफी सारे इंपॉर्टेंट टॉपिक्स हैं जिनके बारे में डिस्कशन हमें करना है, राइट। चलिए, तो टॉपिक का नाम है बेटा डिबेंचर। अगर डिबेंचर की बात करूं तो आप अच्छे से जानते हैं कि ये एक डेप्ट कैपिटल है, बोरोड कैपिटल है, इसको हम ओन्ड कैपिटल में काउंट नहीं कर सकते, राइट। तो सबसे पहले अगर मैं डिबेंचर में रामबाण की बात करूं तो सबसे इंपॉर्टेंट चीज ये है कि section number seventy one of Companies Act दो हज़ार तेरह, सेक्शन नंबर कौन सा, seventy one of the Companies Act दो हज़ार तेरह आपको फॉलो करना होगा। एंड उसके अलावा आपको रूल नंबर अठारह, हालांकि रूल नंबर याद नहीं भी करोगे तो भी चलेगा, बट मुझे चूंकि रूल नंबर सत्रह याद है जो कि बायबैक ऑफ शेयर्स के बारे में बात करता है, तो मुझे रूल नंबर अठारह भी याद है जो कि डिबेंचर्स के इश्यू और उसके रिडम्पशन के बारे में बात करता है, ठीक है। तो इसलिए मैंने आपको यहां बता दिया rule number eighteen of Companies Share Capital and Debenture Rules दो हज़ार चौदह, बराबर है। ये रूल आपको यहां पे क्या करना होगा, फॉलो करना पड़ेगा। Got the point? ये दो चीजें जो हैं ये है आपकी रामबाण। Is this point clear? Done. अब बेटा इसके बाद में अगर मैं डिबेंचर के बारे में बात करूं <clears throat> तो जैसा कि मैंने आपसे पहले भी कहा था कि कोई भी टॉपिक जो आपका होता है उसका एक तो आपका होता है जनरल मीनिंग जो कि किसी सेक्शन में डिफाइन किया हुआ नहीं होता, और दूसरा आपका होता है जिसे आप कहते हैं डेफिनेशन जो कि कंपनीज एक्ट दो हज़ार तेरह के हिसाब से डिफाइन किया गया होगा, एम्बिट बताया गया होगा कि आखिर कौन से कौन से डॉक्यूमेंट को ये डिबेंचर का नाम दिया जाना चाहिए। तो अगर मैं डेफिनेशन के बारे में बात करूं तो section number two clause number thirty जो है उसमें दिया गया है डेफिनेशन ऑफ डिबेंचर। क्या कहा गया है उसके बारे में बात करेंगे, बट उसके पहले जनरल मीनिंग क्या होता है वो जान लेते हैं। बहुत सिंपल सी बात है सर। सर अगर मैं डिबेंचर के बारे में बात करूं तो कहा गया कि डिबेंचर बेसिकली एक डॉक्यूमेंट होता है, या फिर कह दीजिए कि डिबेंचर बेसिकली एक इंस्ट्रूमेंट होता है, एक सर्टिफिकेट होता है जिससे एक कंपनी इश्यू करके ये एक्नॉलेज करती है कि उसने किसी दूसरे बंदे से पैसा उधार लिया हुआ है। अंग्रेजी में बोलना हो तो it is nothing but acknowledgement of the डेप्ट जो कि कंपनी ने रिसीव किया होगा। Is this point clear? बस उस डेप्ट को दिखाने के लिए, एक्नॉलेज करने के लिए, उसके प्रूफ के लिए यहां एक सर्टिफिकेट इश्यू किया जाता है जिसे आप नाम देते हैं डिबेंचर।
लेकिन अगर यही चीज मैं डेफिनेशन के हिसाब से बात करूं तो यहां पे थोड़ा सा स्पेसिफिक टर्म्स में कुछ कहा गया है। क्या कहा गया है सर? कहा गया कि डिबेंचर इंक्लूड्स, सबसे पहली बात इंक्लूसिव डेफिनेशन दी गई है, बराबर है। मतलब मतलब स्पेसिफिकली ये नहीं कहा गया है कि खाली ऐसे ही डॉक्यूमेंट को डिबेंचर कहा जाएगा, बल्कि ये कहा गया है कि जिसका नाम डिबेंचर के तौर पे लिखा होगा वो तो डिबेंचर ही कहलाएगा, बट उसके अलावा अगर कोई और डॉक्यूमेंट होता है जिसपे शायद डिबेंचर लिखा हुआ नहीं होगा लेकिन डिबेंचर स्टॉक लिखा हुआ होगा, या फिर बॉन्ड लिखा हुआ होगा, और या फिर किसी भी और टाइप की कोई सिक्योरिटी होगी जिसको इक्विटी शेयर नहीं बोला गया है, प्रेफरेंस शेयर्स नहीं बोला गया है, डिपॉजिट का नाम नहीं दिया गया है, वो डिबेंचर कहलाएगा। राइट। इंपॉर्टेंट पॉइंट क्या है कि सर वो डॉक्यूमेंट को इशू करके भले ही कोई प्रॉपर्टी के ऊपर चार्ज क्रिएट किया गया हो या फिर नहीं क्रिएट किया गया हो। सर डेफिनेशन की बात यहां हम कर रहे हैं। इसके पहले जो मीनिंग की बात हमने करी थी उसमें मैंने आपको क्लियरली बताया कि कोई भी डॉक्यूमेंट जिससे कंपनी ये एक्नॉलेज करती है कि उसने उधार लिया है उसे डिबेंचर कहते हैं। लेकिन वहीं पे अगर मैं कंपनीज एक्ट के हिसाब से बात करूं तो कहा गया कि कोई भी डॉक्यूमेंट जिससे कंपनी ने कोई उधार लिया होगा, फिर भले ही उस डॉक्यूमेंट को डिबेंचर बोल के इश्यू किया हो और या फिर बॉन्ड बोल के इश्यू किया हो और या फिर उसको डिबेंचर स्टॉक बोल के इश्यू किया हो या कोई और सिक्योरिटी का नाम देके इश्यू किया हो, और भले ही ये डिबेंचर इश्यू करते टाइम पे कंपनी की प्रॉपर्टी के ऊपर चार्ज क्रिएट किया हो या नहीं क्रिएट किया हो, फिर भी वो डिबेंचर कहलाएगा। बट अगर आपको टेस्ट करना है कि डिबेंचर मतलब क्या, तो एक ही चीज आती है, क्या? कि अगर कंपनी ने पैसा उधार लेने के लिए कोई सर्टिफिकेट इशू किया है या कोई डॉक्यूमेंट इशू किया है, वो हर चीज डिबेंचर है। Is this point clear? Done. लेकिन सर <clears throat> amendment recently third जनवरी दो हज़ार अठारह को यह अमेंडमेंट लाया गया और कहा गया कि सर कुछ चीजें जो है उनको डिबेंचर काउंट नहीं किया जाएगा, भले ही प्राइमा फेसी उनको देखने से यह लगता है कि वो डिबेंचर्स है। एग्जाम्पल सब बोले ऐसे कोई instruments referred in the chapter number three D of R B I Act nineteen thirty four, ऐसे कोई भी इंस्ट्रूमेंट्स अगर होंगे जिनसे भले ही कंपनी ने उधार लिया होगा, उसके बावजूद अलग से एक्सेप्शन दे दिया गया और कहा गया कि ये चीज को डिबेंचर कहा नहीं जाएगा। एंड यानी कि इसके अलावा अगर कोई और इंस्ट्रूमेंट है as may be prescribed by central government in consultation with R B I issued by a company, मतलब कोई और ऐसा स्पेसिफिक डॉक्यूमेंट होगा जिसके लिए सेंट्रल गवर्नमेंट अगर चाहे तो नोटिफाई कर सकता है कि इसको भी इंस्ट्रूमेंट नहीं बुलाया जाना चाहिए। Got the point? Then they shall not be treated as debenture. इस बात को आपको ध्यान रखना होगा। ये समझ में आया बेटा? डन, ठीक है। <clears throat> Meaning में मैंने आपको बताया कि डेप्ट को एक्नॉलेज करता है और डिबेंचर के बारे में जो सेक्शन हमको पढ़ना होगा वो है इकहत्तर वाला। डिबेंचर्स को इशू करने की बात करें तो Special resolution जो है वो पास करना पड़ेगा। डिबेंचर्स में कभी भी वोटिंग राइट्स नहीं होता है। इसमें थोड़ा सा क्लैरिफिकेशन मैं आपको देना चाहूंगा कि अगर मेंबर्स की जनरल मीटिंग हो रही होगी और उसमें कोई टॉपिक पे डिस्कशन चल रहा होगा तो उस टॉपिक पे उस मीटिंग के अंदर वोटिंग करने का डिबेंचर होल्डर्स के पास कोई राइट नहीं है। लेकिन अगर डिबेंचर होल्डर्स की मीटिंग चल रही है तो यह बताने वाली जरूरत ही नहीं है, बताने वाली बात ही नहीं है, कॉमन सेंस वाली चीज हो गई कि डिबेंचर होल्डर की मीटिंग हो रही है तो उसमें तो उनके पास में वोटिंग करने का राइट होना ही चाहिए। अंडरस्टूड? ठीक है सर। फिर उसके अलावा हमने कहा this is not a part of share capital, rather it is a part of loan capital. क्यों ऐसा? क्योंकि सर अगर डिबेंचर इशू किए गए हैं तो हमने कहा कि ये इस बात का एक्नॉलेजमेंट है कि कंपनी ने पैसा उधार लिया है। उधार मतलब डेप्ट कैपिटल, बोरोड कैपिटल और लोन कैपिटल। एंड सर चूंकि ये लोन कैपिटल है इसी वजह से इसके ऊपर इंटरेस्ट पे किया जाएगा और इस पे डिविडेंड पे नहीं होगा और ना ही प्रॉफिट में कोई और कंट्रीब्यूशन डिबेंचर होल्डर्स को दिया जाएगा। Got the point? लेकिन आखिरी पॉइंट यहां पे आपसे कहता है कि sir section number इकहत्तर सबसेक्शन बारह आपसे कहता है कि स्पेसिफिक परफॉर्मेंस जो है उसकी बात की जा सकती है in case of debentures. Sir इसका मतलब क्या हुआ जरा बताइए डिटेल में। मतलब यह हुआ कि आगे चल के हम पढ़ने वाले हैं कि आपके जो डिबेंचर्स हैं वो कन्वर्टिबल वाले हो सकते हैं, रिडीमेबल वाले हो सकते हैं, सिक्योर्ड वाले हो सकते हैं, अनसिक्योर्ड वाले हो सकते हैं। तो कहा गया कि जिस भी टाइप के आपके डिबेंचर्स रहेंगे, सामने वाला डिबेंचर होल्डर कंपनी को बोल सकता है कि मुझे उस हिसाब से परफॉर्मेंस चाहिए। सर मतलब मतलब अगर कंपनी ने कन्वर्टिबल वाले डिबेंचर्स को इश्यू किया था कौन से डिबेंचर्स को? कन्वर्टिबल वाले डिबेंचर्स को। तो आप यानी कि कंपनी मैच्योरिटी पीरियड पे उस इंसान को यह नहीं कह सकती बेटा पैसे ले लेना जा, शेयर्स मत मांग, बोले पैसे लेके चले जा। नहीं सर, आपने पहले ही कहा था कि कन्वर्टिबल वाले डिबेंचर्स हैं, मतलब कि आप बदले में शेयर्स देने वाले हैं। तो स्पेसिफिक परफॉर्मेंस के हिसाब से डिबेंचर होल्डर कंपनी को बाउंड कर सकता है स्पेसिफिक परफॉर्मेंस करने के लिए, मतलब कि इक्विटी शेयर्स इशू करने के लिए। ये समझ में आया? तो इस बात का भी आप ध्यान रखेंगे। फिर उसके बाद सेलिएंट फीचर्स, ये आप खुद से पढ़ लेंगे, ज्यादा कुछ इंपॉर्टेंट नहीं है। यहां अलग अलग टाइप के केसेस आपको बताए गए हैं जिसमें कहा गया है कि कौन सी चीज को डिबेंचर बोला जाएगा, कौन सी चीज को नहीं बोला जाएगा। मैंने आपको पहले ही सिंपली एक ही चीज बता दी, क्या? कोई भी ऐसा डॉक्यूमेंट जिससे कंपनी एक्नॉलेज करती है कि हां हमने उधार लिया, और अगर उस चीज को कोई और नाम नहीं दिया गया है, एग्जाम्पल अगर कोई चीज को डिपॉजिट नाम दे दिया गया होगा तो उसको डिबेंचर कैसे बुलाएंगे आप? Got the point? But bonds के लिए स्पेसिफिकली सेक्शन में ही लिखा हुआ है that it will also be called as debenture for the purpose of Companies Act दो हज़ार तेरह। अंडरस्टूड? तो सीधी सीधी ये बात आपको ध्यान रखनी है कि कोई भी डॉक्यूमेंट से अगर कंपनी ये एक्नॉलेज करती है कि उसने पैसा उधार लिया है, वो हर डॉक्यूमेंट डिबेंचर कहलाएगा। Is this point clear? Done. फिर उसके बाद नेक्स्ट पॉइंट आपका आता है क्लासिफिकेशन ऑफ डिबेंचर्स। सेम जैसा हमने प्रेफरेंस शेयर्स के बारे में पढ़ा था, वही बात आपकी यहां पे डिबेंचर्स के बारे में भी आती है। बोले क्या? सबसे पहली बात, आपके जो डिबेंचर्स हैं वो रिडीमेबल वाले हो सकते हैं और या फिर इररिडीमेबल वाले हो सकते हैं। हालांकि अगर मैं रियलिटी की बात करूं तो हमारी कंट्री में इररिडीमेबल वाले डिबेंचर्स यानी कि परपीचुअल वाले डिबेंचर्स इशू नहीं हो सकते। Got the point? मतलब मतलब ये कि जो भी डिबेंचर्स मार्केट में इशू किए जाएंगे उनका एक मैच्योरिटी पीरियड होना चाहिए। सर मैं मैच्योरिटी पीरियड की बात करूं तो इवन प्रेफरेंस शेयर्स आपके जो थे उनके लिए भी आपने बोला था कि मैक्सिमम ट्वेंटी इयर्स तक का ही मैच्योरिटी पीरियड हो सकता है। सेम ऐसे ही यहां पे भी बोला गया है कि आपके जो डिबेंचर्स होंगे उनका मैच्योरिटी पीरियड दस साल से ज्यादा का होना नहीं चाहिए जनरली। मतलब मतलब ये कि अगर आपकी कंपनी इंफ्रास्ट्रक्चरल प्रोजेक्ट्स में इन्वॉल्व है जो कि शेड्यूल नंबर सिक्स में स्पेसिफाई किए गए हैं, अगर वैसी वाली कंपनी है तो ऐसे केस में आपकी कंपनी के डिबेंचर्स का मैच्योरिटी पीरियड दस साल से ज्यादा का हो सकता है, बट किसी भी केस में वो तीस साल से ज्यादा का होना नहीं चाहिए।
यानी कि मैक्सिमम मैच्योरिटी पीरियड जो है वो थर्टी इयर्स का ही हो सकता है डिबेंचर्स के केस में भी। Is this point clear? तो ये बात को आप यहां पे ध्यान रखेंगे। ठीक है, रिडीमेबल आप जानते हैं, परपीचुअल आप जानते हैं, registered and bearer debentures. Registered मतलब सर्टिफिकेट पे मेरा नाम लिखा हुआ है, मतलब डिबेंचर होल्डर सिर्फ और सिर्फ प्रवीण चौधरी होगा, उसके अलावा कोई और नहीं होगा। लेकिन वहीं पे अगर मैं बियरर डिबेंचर के बारे में बात करूं, it is like a bearer cheque, मतलब नाम किसी का लिखा हुआ नहीं है, जिसके हाथ में डिबेंचर है वही बंदा उसका मालिक है, as simple as that. Got it? चलिए फिर उसके बाद पॉइंट आता है सिक्योर्ड और अनसिक्योर्ड डिबेंचर। ये बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट वाला पॉइंट। एंड यूजुअली अगर बात की जाए तो मैं आपको बता दूं कि आज के जमाने में मैक्सिमम केसेस में ये वाले जो डिबेंचर्स हैं उनको इश्यू किया जाता है। कौन से वाले? सिक्योर्ड वाले। इसके लिए मैं एक हमेशा छोटा सा चार्ट बनाता हूं जो कि आपको मैं अभी भी बना के बता देता हूं। जैसे मान लीजिए कि ये आपकी एक कंपनी है, बराबर है, और उसके अलावा मार्केट में कुछ लोग हैं, प्रपोज्ड डिबेंचर होल्डर्स, बराबर है। अब हुआ क्या कि कंपनी ने इन लोगों को प्रोस्पेक्टस दिया होगा और इन लोगों ने कंपनी को डिबेंचर एप्लीकेशन दिया होगा कि हां हम कंपनी में डिबेंचर्स को परचेज करने को तैयार हैं, मतलब कि वो कंपनी को लोन देने को तैयार है। या सीधा सीधा आप बोल दीजिए कि इन लोगों ने कंपनी को लोन दिया, यानी कि पैसा दिया, और बदले में कंपनी ने इनको क्या दिया, डिबेंचर दे दिया। Is this point clear? लेकिन सर जस्ट अ सेकेंड, सामने वाला इंसान ये कहेगा कि आज हमने बोले कंपनी को दस लाख रुपया दिया और इस चीज को एक्नॉलेज करने के लिए आपने हमको डिबेंचर दे दिया, ठीक है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। लेकिन सवाल यह है कि आज से दस साल के बाद जब मैच्योरिटी पीरियड आएगी उस टाइम पे कंपनी की कैपेसिटी होगी कि वो हमारा पैसा रिपे कर सके, इस बात की क्या गारंटी है? या इस दस साल के टाइम पीरियड में कोई धीरव मोदी या फिर कोई विजय तालिया नाम का जो बंदा है वो कंपनी को लूट के ले गया तो क्या करेंगे, हमारी तो बैंड बज जाएगी। तो ऐसे केस में कंपनी ने कहा कि एक काम करते हैं, हमारे पास में कुछ एसेट्स वगैरह हैं, ये जो एसेट्स हैं इन एसेट्स के ऊपर हम आपकी सिक्योरिटी क्रिएट कर देते हैं। मतलब मतलब ये कि कंपनी कहती है कि इन एसेट्स के ऊपर हम आपके नाम का चार्ज जो है वो क्रिएट कर देते हैं, आपके नाम का चार्ज क्रिएट कर देते हैं। Is this point clear? तो अब ऐसे केस में एक और प्रॉब्लम क्रिएट हो जाती है। बोले क्या सर? बोले आपने कंपनी की प्रॉपर्टी पे हमारे नाम का चार्ज क्रिएट कर दिया, ये दिखाने के लिए कि कल को जाके अगर कंपनी हमें पैसा नहीं देती है तो कंपनी की जो प्रॉपर्टी है उस प्रॉपर्टी पे हमारा अधिकार आ जाएगा। लेकिन सर जस्ट अ सेकंड, ये प्रॉपर्टी को आप कंपनी में कैसे यूज कर रहे हैं हमें क्या पता, मिसयूज कर रहे होंगे तो गलत तरीके से यूज कर रहे होंगे, या फिर हमारा चार्ज सॉरी हमारा मैच्योरिटी पीरियड आने के पहले आपने इस प्रॉपर्टी को डिस्पोज कर दिया होगा तो हमको कैसे पता चलेगा। तो बेटा ऐसे केस में यहां एक नया फंडा आता है। बोले क्या? नहीं, बोले हम आपके बिहाफ पे कंपनी में एक बंदे को अपॉइंट कर देते हैं जिसका नाम होगा सॉरी जिसका नाम होगा डिबेंचर ट्रस्टी, बराबर है। मतलब मतलब कि डिबेंचर होल्डर्स जो हैं उनके इंटरेस्ट को प्रोटेक्ट करने के लिए कंपनी अपने प्रीमाइसेस के अंदर एक बंदे को आना अलाउ करेगी रेगुलर बेसिस पे, जो कि डिबेंचर होल्डर्स के इंटरेस्ट को प्रोटेक्ट करेगा, जो कि डिबेंचर होल्डर्स के नाम पे जो ये एसेट्स के ऊपर चार्ज क्रिएट किया गया है उन एसेट्स को प्रोटेक्ट करेगा, उनकी देखरेख करेगा और कंपनी के अफेयर्स के प्रॉपरली देखता रहेगा। Is this point clear? अब यहां पे अगर मैं ये डिबेंचर ट्रस्टी के बारे में बात करूं तो ये ध्यान से सुनो बेटा, बहुत इंपॉर्टेंट वाली चीज। बोले क्या सर? बोले if if debentures are to be issued are to be issued up to five hundred people, अगर बोले पांच सौ ही लोगों तक आप करने वाले हैं तो कहा गया no need of debenture trustee. करना है तो कर लेना, नहीं करना है तो मत करो, तुम्हारी मर्जी है। बट कंपनी लॉ कहता है that if debentures to be issued to greater than five hundred people, अगर ऐसा करना है तो ऐसे केस में कहा गया है that on or before on or before filing the prospectus Company shall appoint debenture trustee. Prospectus file करने के भी पहले क्या करना पड़ेगा? डिबेंचर ट्रस्टी को आपको अपॉइंट करना होगा। Is this point clear? Usually आप ऑन की बात तो मत ही कीजिए, बिफोर बोल दीजिए। फाइलिंग करने के भी पहले आपको डिबेंचर ट्रस्टी को अपॉइंट करना पड़ेगा, उसका रिटन कंसेंट जो है वो लेना पड़ेगा, उसका नाम प्रोस्पेक्टस में लिखना पड़ेगा और वो प्रोस्पेक्टस आपको आर ओ सी के पास में फाइल करना होगा। Is this point clear? And sir, चूंकि आपने डिबेंचर ट्रस्टी को अपॉइंट किया है तो कहा गया है that within sixty days, within sixty days from date of allotment of debentures, debentures allot करने के साठ दिनों के अंदर अंदर कंपनी को एग्जीक्यूट करना होगा अ डिबेंचर ट्रस्ट डीड, जो कि किस किस के बीच में होगा बेटा? जो कि आपकी कंपनी और डिबेंचर ट्रस्टी के बीच में होगा। अंडरस्टूड? एंड सर, ये जो डिबेंचर ट्रस्ट डीड आपकी बनाई जाएगी, इसका फॉर्मेट जो है वो अगर एस एच बारह के फॉर्मेट के जैसा रहा तो बहुत अच्छी बात, और अगर इससे रिजेंबल होता हुआ रहा तो भी चलेगा। हालांकि अगर आपकी कंपनी लिस्टेड वाली कंपनी होती है तो स्टॉक एक्सचेंज जो है, जहां पे आपकी कंपनी के शेयर्स लिस्टेड हैं या सिक्योरिटीज लिस्टेड हैं, वो स्टॉक एक्सचेंज आपको अलग से बता सकता है कि फॉर्मेट आपका क्या होना चाहिए। Is this point clear? Done. तो ये बात जो है वो अपने जहन में आप अच्छे से रखेंगे। सर इससे बेनिफिट क्या होगा? सर बेनिफिट ये होगा कि अगर सिक्योरिटी क्रिएट किया गया होगा तो डिबेंचर होल्डर्स को अपना पैसा जो है वो सिक्योर्ड दिखाई देगा। क्यों ऐसा? क्योंकि कल को अगर कंपनी वाइंडिंग अप में चली जाती है और लिक्विडेटर का अपॉइंटमेंट अगर होता होगा तो लिक्विडेटर कंपनी के सारे एसेट्स को बेच सकता है, बट ये वाले एसेट्स जिनके ऊपर इन डिबेंचर होल्डर्स का इंटरेस्ट क्रिएट किया हुआ है उन एसेट्स को बेचा नहीं जा सकता। Is this point clear? मतलब मतलब इन एसेट्स के ऊपर सिर्फ और सिर्फ डिबेंचर होल्डर्स का राइट होगा और इन एसेट्स को बेचने का राइट सिर्फ और सिर्फ डिबेंचर ट्रस्टी के पास होगा, और वो भी डिबेंचर होल्डर्स के इंटरेस्ट में and not otherwise. Is this point clear? Done. So ये बात हुई आपकी सिक्योर्ड डिबेंचर्स के बारे में, यानी कि ऐसे debentures Debentures on which charge is created on assets of company, जिसमें कंपनी के जो एसेट्स हैं उनके ऊपर चार्ज क्रिएट किया गया हो, उन्हें आप नाम देते हैं सिक्योर्ड वाले क्रेडिटर। लेकिन वहीं पे अगर कोई चार्ज क्रिएट किया हुआ नहीं है तो उन्हें आप नाम देते हैं unsecured creditor, also called as naked creditor. Is this point clear? यानी कि ऐसे डिबेंचर्स में पैसा आपको रिटर्न मिला तो मिला, नहीं मिला तो नहीं मिला। आप जैसे बाकी अनसिक्योर्ड क्रेडिटर्स होते हैं उनके ही दायरे में आप काउंट किए जाएंगे और उसके हिसाब से ही आपको जो पैसा है वो मिलेगा। Is this point clear? Done. ठीक है। फिर उसके बाद बेटा नेक्स्ट आपका जो पॉइंट है वो आता है conditions to issue the secured debentures, rule number eighteen. सब रूल नहीं भी याद किया तो भी चलेगा, बट रूल नंबर अठारह याद किया तो अच्छी बात है, लेकिन रूल का नाम जो है वो कम से कम आपको याद होना जरूरी है। सर रूल नंबर अठारह ऑफ कंपनीज शेयर कैपिटल दो हज़ार sorry share capital and debenture rules दो हज़ार चौदह, ये आपसे यहां कहता है कि अगर मैं सिक्योर्ड वाले डिबेंचर्स को इशू करने की बात करूं तो कुछ कंडीशंस आपको दी गई हैं जिन्हें कंप्लाई करना जरूरी है। सब बोले कौन सी कंडीशन? सबसे पहली बात, अगर मैं मैच्योरिटी पीरियड की बात करूं तो कहा गया है it shall not be more than ten years. लेकिन वहीं पे अगर आपकी जो कंपनी है वो इंफ्रास्ट्रक्चरल प्रोजेक्ट्स में इन्वॉल्व है तो मैच्योरिटी पीरियड जो है वो दस साल से ज्यादा की हो सकती है, बट किसी भी हालत में थर्टी इयर्स से ज्यादा की होनी नहीं चाहिए। दूसरी बात, ये डिबेंचर्स को इश्यू करते टाइम पे ही आपको चार्ज जो है वो क्रिएट करना पड़ेगा, जो कि आपका प्रॉपर्टीज या एसेट्स ऑफ कंपनी पे होना चाहिए। और ये बात इंश्योर करना जरूरी होगा कि उन प्रॉपर्टीज की जो वैल्यू है वो सफिशिएंट होनी चाहिए, जिससे कि आप जो रीपेमेंट करना होगा और इंटरेस्ट जो डिबेंचर्स पे पेबल होगा वो सेटिस्फाई करने के लिए सफिशिएंट रहे। Got it? फिर उसके बाद में जैसा कि मैंने आपसे बताया कि कंपनी को एक डिबेंचर ट्रस्टी अपॉइंट करना है, कब करेंगे? Before the issue of prospectus और before the issue of letter of offer. अगर डिबेंचर्स पब्लिक को देने वाले हैं तो प्रोस्पेक्टस इश्यू किया जाएगा, अगर प्राइवेट प्लेसमेंट करने वाले हैं तो लेटर ऑफ ऑफर दिया जाएगा। दोनों ही डॉक्यूमेंट को इश्यू करने के पहले कंपनी को एक डिबेंचर ट्रस्टी अपॉइंट करना होगा, ऐसा रूल नंबर अठारह में कहा गया है। और फिर उसके बाद में कहा गया है कि आपको अलॉटमेंट करने के साठ दिनों के अंदर, not later than sixty days, मतलब विद इन सिक्सटी डेज, बराबर है सर। जिस दिन बोले आपने अलॉटमेंट ऑफ डिबेंचर्स किया था उसके सिक्सटी डेज के अंदर अंदर क्या करना होगा, आपको डिबेंचर ट्रस्ट डीड जो है वो बनानी होगी, जो कि आपका होना चाहिए फॉर्म नंबर एस एच बारह के अंदर। ये समझ में आया बेटा आपको, क्लियर है? डन। फिर उसके बाद में security for the debenture by way of charge और मॉर्गेज शैल बी क्रेडिटेड, ठीक है, उसका कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, डन, ठीक है। नेक्स्ट पॉइंट है बेटा आपका कन्वर्टिबल और नॉन कन्वर्टिबल डिबेंचर्स। सर जो डिबेंचर्स नॉन कन्वर्टिबल हैं वो तो जैसा अपने प्रेफरेंस शेयर्स में भी पढ़ा था कि वो रिडीमेबल वाले होंगे, लेकिन अगर मैं कन्वर्टिबल वाले डिबेंचर्स की बात करूं तो ये ध्यान से सुनिए सर, कन्वर्टिबल वाले डिबेंचर्स आपके जो हैं वो फुल्ली कन्वर्टिबल डिबेंचर्स हो सकते हैं और या फिर वो पार्टली कन्वर्टिबल डिबेंचर्स भी हो सकते हैं। अगर डिबेंचर्स फुल्ली कन्वर्टिबल हैं, मतलब सौ डिबेंचर्स अगर इश्यू किए गए थे तो ये सौ के सौ डिबेंचर्स को कन्वर्ट किया जाएगा इनटू the equity shares. वहीं पे अगर पार्टली कन्वर्टिबल डिबेंचर्स हैं तो हो सकता है कि सौ डिबेंचर्स में से पहले ही स्पेसिफाई कर दिया गया होगा कि तीस परसेंट को कन्वर्ट किया जाएगा और सत्तर परसेंट को रिडीम कर दिया जाएगा, as the case may be. Is this point clear? ये समझ में आया आपको? ठीक है। उसके बाद में बेटा नेक्स्ट पॉइंट, अगर हम बात करते हैं इश्यू ऑफ डिबेंचर्स के बारे में, किसके बारे में बात करेंगे? इश्यू ऑफ डिबेंचर्स के बारे में। तो सबसे पहली बात, कंपनी जो है वो डिबेंचर्स को इश्यू कर सकती है, इस चीज का पावर मेमोरेंडम ऑफ एसोसिएशन में होना चाहिए। यूजुअली ऐसा होता है कि कंपनी के मेमोरेंडम में लिखा होता है कि कंपनी डिबेंचर्स को इश्यू कर सकती है। फिर उसके बाद debentures can be issued in the same manner as of shares. जैसे कि आप शेयर्स मार्केट में इश्यू करते हैं, सेम उसी तरीके से आप डिबेंचर्स को भी इश्यू कर सकते हैं। लेकिन सर यहां पे ना एक इंपॉर्टेंट पॉइंट मैं आपको बताना चाहूंगा। बोले क्या? कि सर आपने शेयर्स के बारे में कहा था कि शेयर्स को एट पार इशू कर सकते हैं, डिबेंचर्स को भी कर सकते हैं। आपने कहा था शेयर्स को प्रीमियम पे इशू किया जा सकता है, डिबेंचर्स को भी किया जा सकता है। और आपने कहा था कि शेयर्स को डिस्काउंट पे इशू नहीं किया जा सकता, बट डिबेंचर्स जो हैं उनको डिस्काउंट पे इशू किया जा सकता है। ये ध्यान से सुनिएगा, बहुत ही इंपॉर्टेंट वाली चीज।
क्या बोला बेटा हमने? हमने कहा कि जो debentures हैं उनको अगर आप चाहें तो डिस्काउंट पे इशू कर सकते हैं। सवाल आया, बोले क्यों ऐसा? ऐसा इसलिए क्योंकि debentures जो हैं वो कंपनी का ओन्ड कैपिटल नहीं है सर, ये तो बोरोड कैपिटल है, बराबर है। तो ऐसे केस में अगर कंपनी बाहर वाले से पैसा उधार ले रही है, क्या कर रही है बेटा, उधार ले रही है और दस रुपए का डिबेंचर आठ रुपए में देती है अपने गुडविल के हिसाब से और एज the case में भी, या अगर किसी बाहर वाले को फायदा करवाने की बात करती है आम जनता को, तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं, चलेगा बोले। Is this point clear? Done, ठीक है। फिर उसके बाद और कोई इंपॉर्टेंट पॉइंट यहां पे नहीं है, <clears throat> ठीक है। लिस्टिंग ऑफ debentures करवाना जरूरी है। हाँ, इसके बाद आते हैं ये वाले हमारे इंपॉर्टेंट पॉइंट के ऊपर, that is what, redemption of debentures. बेटा बहुत ध्यान से सुनिएगा। हमने कहा कि अगर आप बात करते हैं शेयर्स के बारे में तो आपको याद आया होगा कि शेयर्स जो है वो दो टाइप के होते हैं, प्रेफरेंस वाला और दूसरा इक्विटी वाला। सर हमने सेक्शन नंबर पचपन में पढ़ा था कि प्रेफरेंस शेयर्स जो है उसका रिडम्पशन होता है, याद आया आपको? और प्रेफरेंस शेयर्स के रिडम्पशन करते टाइम पे हमने कहा था कि वहां एक अलग से अकाउंट आपको बनाना है जिसका नाम क्या था, C R R account. That was the capital redemption reserve account. Same इसी तरीके से अगर मैं इक्विटी शेयर्स के बारे में बात करूं तो हमने पढ़ा था सेक्शन नंबर अड़सठ में जो कहता है कि इक्विटी शेयर्स का बायबैक हो सकता है, बराबर है। और इवन अगर आप इक्विटी शेयर्स के बायबैक की बात करते हैं तो सेक्शन नंबर उनसठ ने आपसे कहा था कि आपको एक अकाउंट बनाना है जिसका नाम होगा सीआरआर अकाउंट, बराबर है। और सर दोनों ही केसेस में आपने जो सीआरआर अकाउंट बनाने की बात की थी, इसमें आपने कहा था कि हमें डिपॉजिट करना है। क्या करना है? हमें डिपॉजिट करना है क्या? असम कितना? Equal to nominal value. Nominal कैसे हो गई है? Nominal equal to nominal value of shares redeemed और बॉट बैक। याद आया आपको ये वाली चीज? बराबर है। सेम इसी तरीके से अब अगर हम बात कर रहे हैं debentures के बारे में, किसके बारे में बात कर रहे हैं बेटा अपन? अभी डिबेंचर्स के बारे में बात कर रहे हैं। तो डिबेंचर्स के रिडम्पशन की बात फिलहाल की जा रही है और कहा जा रहा है कि इवन अगर डिबेंचर्स को रिडीम करने की बात कर रहे हैं तो यहां आपको एक अकाउंट क्रिएट करना पड़ेगा जिसका नाम होगा D R R account. That is what the debenture redemption reserve account. Understood? अब बेटा बहुत बहुत ध्यान से एक बात सुनिए। बोले सर ये जो अकाउंट है ये क्रिएट करने की जरूरत क्या है? जरूरत इस तरीके से है कि आपने ये कहा कि हम आज डिबेंचर्स इशू कर रहे हैं जिनका मैच्योरिटी पीरियड पांच साल का होगा। मतलब मतलब पांच साल के बाद में ये डिबेंचर्स को रिडीम कर लिया जाएगा और इसके ऊपर जो पैसा है वो रिपे कर दिया जाएगा। सर आज की डेट में कंपनी ने एक करोड़ रुपया किसी बाहर वाले से लिया, डिबेंचर होल्डर से, और कहा पांच साल बाद ये पैसा हम तुमको वापस लौटा देंगे, चिंता मत करो। और पांच साल के बाद में जब पैसा लौटाने की बारी आई तो इस बात की क्या गारंटी है कि कंपनी के पास में लिक्विड पैसा पड़ा होगा रिपे करने के लिए? सोचने वाली बात है। या पांच साल के बाद में जो वो दिन आएगा उस दिन कंपनी के पास में उतना पैसा पड़ा होगा, इस बात की क्या गारंटी है? Is this point clear? तो ऐसे केस में यहां बोला गया कि एक अकाउंट बनाओ जिसका नाम होगा डी आर आर अकाउंट, और इस अकाउंट के अंदर आपको डिपॉजिट करना होगा। क्या डिपॉजिट करना होगा? Again same point, a sum of money, a sum of money payable, a sum of money payable की जगह लिखता हूं equal, equal to nominal value of debentures to be redeemed, of debentures to be redeemed. लेकिन एक सेकंड, बहुत मतलब बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट पॉइंट। बोले क्या सर, हमने आज के दिन यानी कि ईयर दो हज़ार अठारह में डिबेंचर्स को इश्यू किया, बराबर है, और ये डिबेंचर्स को इश्यू करके मान लो हमने एक करोड़ रुपया जो है वो रेस किया और हमने कहा कि इन डिबेंचर्स का जो मैच्योरिटी पीरियड है वो आपका रहेगा पांच साल का, यानी कि आठ और पांच तेरह, दो हज़ार तेईस में ये डिबेंचर्स का रिडम्पशन किया जाएगा। Is this point clear? बेटा यहां एक छोटा सा सिली पॉइंट है जिसको मैं आपके दिमाग में क्लियर करना चाहता हूं। पॉइंट क्या है? कुछ लोग ऐसा बोलते हैं, कुछ स्टूडेंट्स ऐसा मानते हैं कि हमें जो डिपॉजिट करना होगा वो दो हज़ार अठारह से ही करना होगा, which is not true.
Why not true? मैं लॉजिक भी आपको इसके पीछे बताऊंगा। आज के दिन हमने एक करोड़ रुपया रेज किया, किसने? कंपनी ने। फटाक से बताओ बेटा, काय को किया होगा? अचार डालना है या कहीं जाके डिपॉजिट करवाना है, इसके लिए रेज किया क्या? Answer is no. काय के लिए रेज किया? सर कंपनी को काम करना है, वो काम करने के लिए कंपनी को पैसा चाहिए, इसके लिए हमने डिबेंचर्स को रेज किया और डिबेंचर्स को इश्यू करके हमने पैसा जो है वो लिया, बराबर है। अब इसके बाद अगर गवर्नमेंट आपको ये बोले, अगर लॉ आपको ये बोले कि एक करोड़ रुपए ले लिए, बोले हां ले लिए, जाओ बोले अभी पच्चीस परसेंट यानी कि पच्चीस लाख रुपए बैंक में डिपॉजिट करवा के आ जाओ, ताकि पांच साल बाद तुम्हें जो रिपेमेंट करना होगा उसके लिए सफिशिएंट पैसा तुम्हारे पास रहे। सर एक करोड़ का पच्चीस परसेंट यानी कि पच्चीस लाख रुपया मैं बैंक में जाके डिपॉजिट करके आ जाऊं, वाह। और डिबेंचर होल्डर्स को मुझे इंटरेस्ट भी पे करना होगा, जो इंटरेस्ट रेट जब हम अकाउंट्स में पढ़ते हैं तो कहीं दस परसेंट, कहीं छह परसेंट, कहीं बारह परसेंट, कहीं चौदह परसेंट लिखा होता है, यानी कि बैंक का जो इंटरेस्ट रेट होता है उससे कहीं ज्यादा होता है। मतलब मैं पागल हूं, क्यों करूं भाई मैं ऐसा? क्यों मैं डिबेंचर्स को इश्यू करके पैसा रेज करूं और फिर वो पैसे को मैं बैंक में डिपॉजिट करवा के आ जाऊं डी आर आर अकाउंट के अंदर, ताकि पांच साल के बाद में जो रिपेमेंट करना होगा वो इंश्योर किया जा सके। अब ये क्यों करूं मैं? अगर मुझे पैसा रेज करना है तो मैं कोई और तरीका यूज कर लूंगा ना। इससे अच्छा है बैंक से जाके लोन ले लो, इससे अच्छा है इक्विटी शेयर्स को इश्यू कर दो, इससे अच्छा है प्रेफरेंस शेयर्स को इश्यू कर डालो। अंडरस्टूड? ध्यान रखिएगा बेटा, दो हज़ार अठारह में अगर आपने एक करोड़ रुपए के डिबेंचर्स को इश्यू किया है तो दो हज़ार अठारह में आपको डी आर आर में डिपॉजिट करने की कोई रिक्वायरमेंट नहीं है। तो सर दो हज़ार उन्नीस में करना पड़ेगा क्या? आंसर is again no, उन्नीस में भी करने की कोई रिक्वायरमेंट नहीं है। तो सर दो हज़ार बीस में करना पड़ेगा क्या? आंसर is again no, दो हज़ार बीस में भी करने की कोई रिक्वायरमेंट नहीं है। तो सर इक्कीस में नो, बाईस में अगेन नो, तेईस में हां, ये थोड़ा जेन्युइन लग रहा है। दो हज़ार तेईस में सामने वाले के पेमेंट रीपेमेंट करने का टाइम जो है वो आ चुका होगा, बराबर है। और अब साल शुरू होते ही हमें यह ध्यान देना जरूरी है कि सामने वाले बंदे का रीपेमेंट का अरेंजमेंट कर दिया जाए। समझ में आया? तो पच्चीस परसेंट जो आपको यहां मेंटेन करना है। हालांकि अलग अलग बातें बोली गई हैं, उसके बारे में भी मैं बात करूंगा, बट ये ध्यान देंगे कि पच्चीस परसेंट जो आपको यहां मेंटेन करना है वो उस साल में मेंटेन करना है जिस साल डिबेंचर्स का रिडम्पशन किया जाना होगा, उसके पहले करने की कोई रिक्वायरमेंट नहीं है। लॉजिक मैंने आपको इसके पीछे बताया। हो सकता है कि कुछ लोग इसके बारे में आर्ग्यूमेंट करने की कोशिश करें और मुझे यहां तक दिखाने की कोशिश करें कि सर नोट्स में तो लिखा हुआ है या मॉड्यूल में तो लिखा हुआ है that it has to be done every year. <clears throat> यहां बोलने का मतलब कुछ और है, यहां बोलने का पर्पस कुछ और है। ध्यान से सुनो बेटा, बहुत ही इंपॉर्टेंट वाली बात। मैं लॉ में लिखी हुई कोई भी बात इसलिए नहीं मान रहा हूं क्योंकि वो लॉ में लिखा हुआ है, बल्कि मैं लॉ में लिखी हुई कोई भी बात को इसलिए मानूंगा क्योंकि लॉ जो है वो ईज करवाना चाहता है, प्रॉपर कंप्लायंस करवाना चाहता है और इकोनॉमी एज अ होल का डेवलपमेंट करवाना चाहता है, यानी कि पूरे के पूरे इकोनॉमी का डेवलपमेंट करवाना चाहता है। अगर दो हज़ार अठारह से ही मैं पैसा डिपॉजिट करना शुरू कर दूंगा, इससे डिबेंचर होल्डर्स का बेनिफिट होगा, I agree to this point, but मेरा क्या, मेरी कंपनी का क्या, उसके डेवलपमेंट का कुछ नहीं। मतलब क्यों मैं किसी दूसरे का पैसा लूं और आज से ही उसके लिए प्रोविजन बनाना शुरू कर दूं, और वो भी पच्चीस परसेंट। अगर आपने दो तीन चार पांच परसेंट का बोला होता तो मैं सोच भी लेता कि हां ठीक है, एक करोड़ का पांच परसेंट मतलब पांच लाख रुपए डिपॉजिट करना है, मैं करते जाता। लेकिन तुम्हारा कहना है कि पच्चीस परसेंट हर साल डिपॉजिट करते जाओ, नहीं, कोई सेंस नहीं बना उस चीज का, बराबर है। इसके बारे में और क्लियर बातें आपको आगे दी गई हैं, ध्यान से सुनेंगे और समझेंगे। सर <clears throat> हमने कहा एक अकाउंट बनाना है जिसका नाम होगा डी आर आर अकाउंट, और इस डी आर आर अकाउंट के अंदर हमें डिपॉजिट करना है अमाउंट। सवाल आता है कि कितना अमाउंट डिपॉजिट करना है, तो ये ध्यान से सुनो बेटा, अमाउंट टू बी डिपॉजिटेड की बात अगर मैं करूं तो तीन अलग अलग टाइप की कंपनीज की बात की जा रही है। सर कौन सी कौन सी? एक आपकी हो सकती है ऑल इंडिया फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन या फिर बैंकिंग कंपनीज, बराबर है। सर ये ऐसी कंपनीज हैं जिनके पास में लिक्विड ये ऐसे पड़ा रहता है उनके पास, काय को काम ही वही है ना, बैंकिंग कंपनी का काम ही वही है, पैसे में ही डील करते रहते दिन भर। उनके लिए जो स्टॉक इन ट्रेड है वो खुद पैसा है। Is this point clear? उनके पास पैसे की या लिक्विडिटी की कोई कमी ही नहीं है, तो इसीलिए उनके बारे में कहा गया that they have no requirement.
डी आर आर करने की कोई जरूरत है ही नहीं बोले, ठीक है। लेकिन उसके अलावा अगर कोई एन बी एफ सी होता है, नॉन बैंकिंग फाइनेंशियल कंपनी, और या फिर कोई अदर फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशंस अगर होते हैं, तो इसके बारे में ध्यान से सुनिएगा। बोले क्या सर? बोले अगर <clears throat> जो डिबेंचर्स इशू किए गए थे वो पब्लिक इशू में थे, तो ऐसे केस में कहा गया है कि पच्चीस परसेंट ऑफ नॉमिनल वैल्यू आपको डी आर आर में डिपॉजिट करना होगा। लेकिन अगर जो डिबेंचर्स को इशू किया गया था वो प्राइवेट प्लेसमेंट में किया गया था, तो इसके लिए कहा गया है again there is no requirement, कोई डी आर आर मेंटेन करने की जरूरत नहीं है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है अगर एन बी एफ सी ने प्राइवेट प्लेसमेंट करके डिबेंचर्स को इश्यू किया था तो, ठीक है। लेकिन वहीं पे बात आती है अबाउट अदर कंपनीज। अगर अदर कंपनीज की बात की जाए तो कहा गया है <clears throat> that the deposit has to be twenty-five percent of nominal value of debentures issued in public offer or private placement as the case may be. भले ही आपने पब्लिक ऑफर में किया होगा, भले ही आपने प्राइवेट प्लेसमेंट में किया होगा, अगर आपकी ऐसी कंपनी है जो अदर कंपनी है उसको मेंटेन करना पड़ेगा। लॉजिक समझ में आ गया? क्या लॉजिक है कि सर जो कंपनी आपकी बैंकिंग वाली है उसके पास पैसा अनाप शनाप पड़ा रहता है, टेंशन ही नहीं है उस बंदे को लिक्विडिटी का, कभी भी पैसा पे कर सकता है। लेकिन वहीं पे अगर मैं अदर कंपनीज के बारे में बात करूं तो लिक्विडिटी का ज्यादा टेंशन इसी कंपनी में हो सकता है। क्यों? क्योंकि उसका तो काम है लोगों से पैसा लेना और फिक्स्ड एसेट्स को परचेज करना ताकि वो अपना ऑपरेशनल काम कर सके। Got the point? इसीलिए इस कंपनी को कहा गया है कि पच्चीस परसेंट मेंटेन करना जरूरी है। लेकिन इसके बारे में जो चीजें हैं मैं आपके दिमाग में और क्लियर करना चाहूंगा, बहुत ध्यान से सुनिएगा। हमने कहा कि सर ईयर दो हज़ार अठारह, दो हज़ार अठारह की बात है, जब हमने क्या किया, डिबेंचर्स को इश्यू किया और इन डिबेंचर्स की जो फेस वैल्यू या नॉमिनल वैल्यू जो है वो एक करोड़ रुपए की है और इन डिबेंचर्स का जो मैच्योरिटी पीरियड है वो फाइव इयर्स का था। इसका मतलब यह हुआ कि ईयर दो हज़ार तेईस जो आपका आने वाला होगा, उस दो हज़ार तेईस में इन डिबेंचर्स को रिडीम किया जाएगा। Is this point clear? तो अब ये ध्यान से सुनो बेटा, जैसा कि मैंने आपको पहले ही कहा कि दो हज़ार बाईस तक कोई डी आर आर अकाउंट में डिपॉजिट करने की रिक्वायरमेंट नहीं है, लेकिन अगर मैं दो हज़ार तेईस की बात करूं तो दो हज़ार तेईस में साल शुरू होने से लेके, साल कब शुरू होगा बेटा आपका? फर्स्ट ऑफ अप्रैल दो हज़ार तेईस, बराबर है। और खत्म कब होगा? खत्म होगा थर्टी फर्स्ट ऑफ मार्च दो हज़ार चौबीस। ये पूरे साल के दरमियान कहा गया, मान लीजिए कि रिडम्पशन कब होने वाला है सर, अक्टूबर दो हज़ार तेईस में रिडम्पशन होने वाला है, बराबर है। तो कहा गया कि आपको जो डिपॉजिट करना है उसकी प्रिपरेशन आपको फर्स्ट ऑफ अप्रैल से ही शुरू कर देना है। और उसमें भी स्पेसिफिकली कहा गया कि जितने भी रुपए के डिबेंचर्स का जितने भी रुपए के डिबेंचर्स का रिडम्पशन होने वाला है इस फाइनेंशियल ईयर में, जो कि एक करोड़ रुपए के हैं, बराबर है, उसके कम से कम fifteen percent fifteen percent of nominal value deposit होनी चाहिए टिल थर्टीएथ ऑफ अप्रैल दो हज़ार तेईस। यानी कि साल शुरू होने के पहले महीने के ही अंदर आपको पंद्रह परसेंट डिपॉजिट करना होगा। यानी कि एक करोड़ का पंद्रह परसेंट बोले तो कितना बेटा, पंद्रह लाख रुपया। Is this point clear? अब दूसरी बात बहुत ध्यान से सुनो, हमने कहा कि अक्टूबर वाले महीने में क्या करना है, रिडम्पशन करना है। सर रिडम्पशन एक दिन में हो जाएगा क्या? क्या रिडम्पशन एक ही दिन में हो जाएगा क्या? क्या एक दिन में ऐसा होने वाला है चल बेटा ला शेयर डिबेंचर लेके आ, ये ले पैसा, चल जा घर जा, ऐसा होगा क्या? आंसर is no, ऐसा नहीं होने वाला है। रिडम्पशन का प्रोसेस पूरा होने में टाइम पक्का लगेगा, एक महीना, दो महीना, तीन महीना टाइम लग सकता है, राइट। लेकिन कहा गया कि जब आपका रिडम्पशन यहां पे शुरू होगा, यानी कि अक्टूबर दो हज़ार तेईस का जब टाइम आ जाएगा, जब मैच्योरिटी पीरियड आपका खत्म हो जाएगा, उस टाइम पे आपको अपने डी आर आर अकाउंट के अंदर पंद्रह लाख रुपए से बढ़ा के पच्चीस लाख रुपए करने होंगे। Is this point clear? जो इस बात की सिक्योरिटी होगी कि हां आप सामने वाले लोगों के डिबेंचर्स को रिडीम करने के लिए कैपेबल हैं। एक अंदर की बात बताऊं, ये वाला जो पैसा है, ये वाला जो अकाउंट है, इस अकाउंट से तो पेमेंट भी नहीं होगा।
डिबेंचर होल्डर्स को जो पेमेंट किया जाता है वो पेमेंट करने के लिए एक अलग से अकाउंट बनाया जाएगा जिसको आप एस्क्रो अकाउंट बोलते हैं या स्पेशल अकाउंट बोल दीजिए फॉर the payment, जो कि टेम्पररी टाइम पीरियड के लिए रहेगा। और इस अकाउंट के अंदर आपको जो पैसा डिपॉजिट करना होगा वो हंड्रेड परसेंट डिपॉजिट करना होगा, पूरा पैसा आपको उसमें डालना होगा ताकि सामने वाले बंदे को पेमेंट जो है वो किया जा सके। Is this point clear? And इस अमाउंट, इस अकाउंट में पैसा डालने के लिए आपका जो ये वाला पैसा है इसको यूटिलाइज किया जा सकता है, ऐसा यहां पे बोला गया है। Is this point clear? तो ये चीज को बेटा अपने जहन में अच्छे तरीके से बैठा लेंगे। एग्जाम में आंसर लिखते टाइम पे ये गलती नहीं करेंगे कि आप ये लिख के आए एग्जाम के अंदर कि हर साल पैसा डिपॉजिट करना होगा। अगर बेयर एक्ट में ऐसा लिखा हुआ है तो वो इसलिए लिखा हुआ है कि वहां ये माना जा रहा है कि शायद कंपनी में हर साल डिबेंचर्स के रिडेम्पशन का टाइम आ रहा हो। अगर ऐसा है तो हर साल आपको ये कंडीशंस को मीट करते हुए चलना पड़ेगा। Is this point clear? ये बात को आप वहां पे ध्यान रखेंगे, ठीक है। चलिए, तो that's it. Simply हमने कहा सबसे पहली बात कि आपको डी आर आर क्रिएट करना होगा। अगेन रूल नंबर अठारह जो है वो आपसे कहता है कुछ कंडीशंस कंप्लाई करने के लिए। डी आर आर में जो अमाउंट क्रेडिट करने की बात कर रहा है उसमें ये वाली चीज, ये वाली चीज और ये वाली चीज मैं पहले ही आपको बता चुका हूं। फिर ई वाला पॉइंट कहता है कि आपको डी आर आर अकाउंट जो आपने क्रिएट किया है उसमें तीस अप्रैल ऑफ एवरी ईयर, हर साल का जो तीस अप्रैल है, इन्वेस्ट करना होगा और डिपॉजिट करना होगा। As the case may be a sum which shall not be less than fifteen percent, बहुत ध्यान से सुनो, at least fifteen percent of the amount of debentures maturing maturing during the year ending thirty first day of March of the next year. Sir हमारे दिए गए एग्जाम्पल में दो हज़ार अठारह का जो फर्स्ट अप्रैल है, दो हज़ार अठारह का जो फर्स्ट अप्रैल है, यहां से लेके थर्टीएथ ऑफ अप्रैल दो हज़ार अठारह तक ये टाइम पीरियड में fifteen percent of amount deposit करना पड़ेगा, जो कि अगले फाइनेंशियल ईयर दो हज़ार उन्नीस के इकतीस मार्च दो हज़ार उन्नीस तक रिडीम होने वाले हैं। बताओ बेटा फटाक से कि हमारे एग्जाम्पल में यहां से लेके यहां तक कितने रिडीम होने वाले हैं?
समझा? तो जीरो का पंद्रह परसेंट कितना हुआ, ये समझ में आया? तो इस हिसाब से वहां पे एवरी ईयर बोला गया है। अगर ये साल के अंदर कोई डिबेंचर्स का रिडम्पशन होने वाला था तो उस केस में बोला गया था कि आपको ये डिपॉजिट करना होगा, not otherwise. ये समझ में आया? डन, ठीक है। In any or more of the following method. Sir यहां पे आपको ये कुछ बातें बोली गई हैं, ये ध्यान से सुनिए। सबसे पहली बात जो मैंने आपको अभी बताई कि आप ये वाला जो पैसा है वो सिंपली एक बैंक के अंदर अलग से अकाउंट ओपन करेंगे, वहां पैसा डिपॉजिट कर देंगे। लेकिन मारवाड़ी दिमाग, सर बोले अगर मैंने वहां पैसा डिपॉजिट किया तो चार परसेंट का पैसा आएगा। डिपॉजिट कब किया? अप्रैल वाले महीने में। रिडम्पशन कब करना है? अक्टूबर वाले महीने में। सर अप्रैल, मई, जून, जुलाई, अगस्त, सितंबर, ये अक्टूबर, ये कितने महीने हो गए रे बाबा? सात महीने हो गए। सर अगर ये सात महीने मैंने एफ डी में रखा होता तो इंटरेस्ट कितना आया होता? एट परसेंट का आया होता, कंपनी को बेनिफिट मिल गया होता, बराबर है। और उसके अलावा अगर बैंक में रखने के अलावा गवर्नमेंट सिक्योरिटीज में लगाया होता तो, अनएनकम्बर्ड सिक्योरिटीज में लगाया होता तो, ट्रस्ट एक्ट के हिसाब से इन्वेस्ट किया होता तो और भी रिटर्न्स आ सकते थे। तो लॉ ने आपसे कहा कि अगर आप चाहो तो बैंक में डिपॉजिट कर दो, और अगर आप चाहो तो जो फ्रीली ट्रांसफरेबल सिक्योरिटीज होती हैं अनएनकम्बर्ड वाली, जिनमें रिस्क इन्वॉल्व नहीं होता है, जिनमें रिटर्न्स आपको गारंटेड मिलने वाले हैं, उन सिक्योरिटीज में इन्वेस्टमेंट कर दो छह महीने के लिए, रिटर्न्स ज्यादा मिल जाएंगे। जो पैसा पंद्रह लाख रुपए आपने अकाउंट में डिपॉजिट किया था या पंद्रह लाख रुपए की जो आपने सिक्योरिटीज को परचेज किया था, उनकी वैल्यू बढ़ के सोलह लाख हो जाएगी, एक लाख रुपए का कंपनी को बेनिफिट हो सकता है। ये सब अगर आप कर रहे होंगे तो चलेगा। लेकिन इंपॉर्टेंट पॉइंट एक और क्या, कि डी आर आर अकाउंट में जो पैसा है उस पैसे का यूटिलाइजेशन सिर्फ और सिर्फ एक ही काम के लिए किया जा सकता है, वो क्या है? डिबेंचर्स को रिडीम करना। उसके अलावा डी आर आर अकाउंट का एक भी पैसा किसी भी और पर्पस के लिए यूटिलाइज नहीं हो सकता। इस बात को अपने जहन में रखिएगा। Is this point clear? Done. ठीक है, फिर उसके बाद डन, कुछ और नहीं इंपॉर्टेंट है। हां, ये ध्यान से सुनो भाई, आपसे कहा गया कि मैच्योरिटी पीरियड जैसे ही आएगी, यानी कि पांच साल के बाद दो हज़ार तेईस में आपको डिबेंचर्स को रिडीम करना होगा।
अगर आपने टाइम पर डिबेंचर्स को रिडीम नहीं किया तो डिबेंचर होल्डर्स या फिर डिबेंचर ट्रस्टी एन सी एल टी के पास में जाके कंप्लेन कर सकता है और अकॉर्डिंगली N C L T order pass करेगा और आपको डायरेक्ट करेगा, यानी कि कंपनी को बोलेगा कि आने वाले इतने टाइम में आपको डिबेंचर्स को रिडीम करना है। और अगर फिर भी आपने एन सी एल टी को बात को नहीं माना तो कहा गया है कि जो भी आपका ऑफिसर इन डिफॉल्ट होगा उस बंदे को जेल हो सकती है तीन साल तक, या फिर दहेज देना पड़ सकता है कम से कम दो लाख रुपए का और मैक्सिमम पांच लाख रुपए का, और या फिर दोनों भी हो सकते हैं। Is this point clear? Done. That's it. This was all about the redemption of shares. अगला एक टॉपिक जो कि आपका इंपॉर्टेंट है और कंपनी लॉ से रिलेटेड नहीं है। बेसिकली अगर मैं ये टॉपिक की बात करूं तो ये टॉपिक जो है वो लिस्टेड कंपनी के बारे में है। कौन सी कंपनी बेटा? लिस्टेड वाली कंपनी। ठीक है सर, एक रेगुलेशन है जिसका नाम है I C D R two thousand nine, SEBI का issue of capital and disclosure requirement regulation से है जो दो हज़ार नौ में इश्यू हुए थे, बराबर है सर। उन रेगुलेशंस में रेगुलेशन नंबर इक्कीस एंड बाईस दिया गया है, जिसमें यह कहा गया है कि अगर बोले कोई डिबेंचर्स हैं जिनका मैच्योरिटी पीरियड अभी आ चुका है, यानी कि पांच साल के लिए इश्यू किए गए थे, पांच साल खत्म हो चुके हैं, दो हज़ार तेईस आ चुका है और अभी ऐसा होना चाहिए कि उन डिबेंचर्स का रिडम्पशन हो जाए, बराबर है। लेकिन लेकिन अगर कंपनी ये कहती है कि हमारे पास पहली बात तो फिलहाल लिक्विड पैसा नहीं है, दूसरी बात अभी तक हमारे जो डिबेंचर होल्डर्स हैं उनको हमने खुश रखा है, टाइम पे उनको हमने इंटरेस्ट पे किया है, सारी चीजें टाइम पे हुई है, और हम ये चाहते हैं कि उनका जो पैसा है वो कंपनी अभी वापस ना करते हुए कुछ और साल के लिए आगे कंटिन्यू करे, that is called as roll over करना, बराबर है। मतलब मतलब डिबेंचर का जो मैच्योरिटी पीरियड पहले पांच साल का था, इसको हम बढ़ा के सात साल या दस साल करना चाहते हैं।
तो क्वेश्चन आता है कि क्या ऐसा कर सकते हैं? आंसर is yes, कर सकते हैं, लेकिन इसके लिए आपको वो डिबेंचर होल्डर्स से पूछना पड़ेगा। कहा गया है कि उतने लोगों का अप्रूवल आना चाहिए जिनके पास पचहत्तर परसेंट ऑफ आउटस्टैंडिंग डिबेंचर्स होंगे। अगर वो लोग कह देते कि हाँ ठीक है हमें कोई दिक्कत नहीं है, तो ऐसे केस में रोल ओवर कर लीजिए। हालांकि सब्जेक्ट टू कंडीशन कि आपको उन डिबेंचर होल्डर्स को थोड़ा लालच देना पड़ेगा। लालच क्या होगा? सर कल तक आप ग्यारह परसेंट का इंटरेस्ट पे करते थे, आज आप बारह परसेंट पे एग्री कर सकते हैं, चौदह परसेंट पे एग्री कर सकते हैं, या जैसा भी है, जैसा आपको सही लगे। मेन चीज ये है कि आपको डिबेंचर होल्डर से रेजोल्यूशन पास करवाना होगा कि हाँ भाई ठीक है, इतने इंटरेस्ट के साथ हम दो साल और रुकने को तैयार हैं। लेकिन अब यहां पे एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज, बोले क्या, पचहत्तर परसेंट लोगों का हां अगर आ जाता है, पचहत्तर परसेंट वैल्यू के डिबेंचर्स जिनके पास हैं उनका हां अगर आ जाता है तो बोले रोल ओवर कर सकते हैं। बट इसका मतलब ये नहीं है कि जो लोग डिसेंटिएंट डिबेंचर होल्डर्स हैं, मतलब जिन्होंने कंसेंट नहीं दिया, उनका रोल ओवर आप ना करें। Is this point clear? बहुत ध्यान से सुनिएगा। कहा गया है कि अगर भले ही रोल ओवर अप्रूव हो गया होगा, बट जिन लोगों ने इस रोल ओवर के लिए अपना कंसेंट नहीं दिया, मतलब जो डिसेंटिएंट हैं, उन लोगों के डिबेंचर्स को रिडीम करना पड़ेगा अगले एक महीने के अंदर अंदर, यानी कि उनको उनका पैसा जो है वो चुकाना पड़ेगा। बाकी जिन लोगों ने कंसेंट दिया था, जिन लोगों ने अपना पॉजिटिव कंसेंट दिया था, उन लोगों के डिबेंचर्स को आप रोल ओवर कर सकते हैं, बट जिन लोगों ने कंसेंट नहीं दिया उनके डिबेंचर्स को आपको रिडीम करना ही पड़ेगा। Is this point clear? Done. ये बात आप यहां पे ध्यान रखेंगे। फिर उसके बाद बेटा डिबेंचर ट्रस्ट डीड मैं आपको बता चुका हूं ऑलरेडी कब करना है। फॉर्मेट उसका एस एच ट्वेल्व में रहेगा या नियर बाय, और ये जो डीड है ये आपको अलॉटमेंट होने के सिक्सटी डेज के अंदर अंदर बनानी होगी, इस बात का आप ध्यान रखेंगे। बीच में एक पॉइंट और आपका रह गया कि अगर मैं डिबेंचर सर्टिफिकेट की बात करूं तो जिस दिन डिबेंचर अलॉटमेंट हुआ होगा उसके छह महीने के अंदर डिबेंचर सर्टिफिकेट जो है वो सामने वाले बंदे को दे देना है। अगर यही बात आप शेयर सर्टिफिकेट के बारे में बात कर रहे थे तो वहां टू मंथ्स का आपको बोला गया था, अगर आपको याद हो। अगर ट्रांसफर ट्रांसमिशन की बात कर रहे हो तो वहां पे वन मंथ की बात की गई थी, बराबर है। और अगर आप फ्रेश अलॉटमेंट की बात कर रहे हैं शेयर कैपिटल शेयर सर्टिफिकेट के बारे में तो दो महीने की बात कही गई थी। बट अगर मैं डिबेंचर सर्टिफिकेट की बात करूं तो छह महीने का टाइम आपको यहां पे दिया गया है। Got it? Done. ठीक है, फॉर्मेट ऑफ डिबेंचर हो गया, एडवांटेज ऑफ ट्रस्ट डीड बता चुका हूं आपको।
सिक्योरिटी रहेगी, एक बंदा रहेगा कंपनी के अंदर जो कंपनी के अफेयर्स को देखता रहेगा कि कहीं कुछ ऐसा तो नहीं हो रहा है कि डिबेंचर होल्डर के इंटरेस्ट के अगेंस्ट में कंपनी काम कर रही हो, या डिबेंचर होल्डर्स के नाम पे जो एसेट्स वहां पे थे कंपनी के उनको गलत तरीके से डिस्पोज ना कर दिया गया हो, या ऐसा कुछ तो नहीं हो गया, राइट। तो ये सब एडवांटेजेस आपके रहेंगे। बाकी जो चीज है बेटा ये आप खुद से ही पढ़ लीजिएगा, छोटी मोटी चीजें हैं, ज्यादा कुछ कंसेप्चुअल वहां पे नहीं, ठीक है। तो ये टॉपिक को यहीं पे अपन करते हैं एंड, और थोड़ी देर में बात करेंगे अगले टॉपिक के बारे में जिसका नाम होगा डिपॉजिट।